Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज मैं आपके साथ में प्याज के रस के ढेर सारे बेनिफिट शेयर करने वाली हूँ कि प्याज का रस हमारे hair growth के लिए कितना बेनिफिशियल है एंड साथ ही हमारे हेयर केयर से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उन सब का एकमात्र सोल्यूशन है। सो गाइज़, आज मैं आपके साथ में इसका एप्लीकेशन एंड इसको कैसे बनाना है, इसको कैसे लगाना है वो सब शेयर करने वाली हूँ। वीडियो के लास्ट में मैं इसके कुछ प्रिकॉशन आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। सो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आपको लेना है टू स्मॉल अनियन। आपको रेड अनियन लेना है क्योंकि वाइट अनियन में इतनी अधिक मात्रा में sulphur नहीं होता है जितना कि रेड अनियन में। तो अच्छे से प्याज को आपको साफ़ कर लेना है एंड then आपको या तो मिक्सर ग्राइंडर की हेल्प से इसको कद्दूकस कर लेना है या फिर आप ऐसे जैसे मैं करती हूँ आप उसकी हेल्प से भी कर सकते हैं। एंड मैं हमेशा प्याज को छानने के लिए, मतलब प्याज का जूस निकालने के लिए नेट के कपड़े का यूज़ करती हूँ ताकि प्याज का रस बिल्कुल वेस्ट नहीं होता है। तो आप भी यूज़ कर सकती हैं ये मेथड। तो अच्छे से मैं प्याज का जूस निकाल लूँगी। एंड गाइस, प्याज में बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में होता है sulphur, जो कि हमारी हेयर रूट्स में जाके हेयर को बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है। तो अनियन हमारे hair growth को प्रमोट करने में हेल्प करता है एंड हेयर्स को हेल्दी बनाने में हेल्प करता है। एंड जितने भी हमारे हेयर में ब्रेकेज की प्रॉब्लम होती है, जो बीच बीच में से बाल टूटते हैं, बाल बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं, उनको ठीक करने में मदद करता है। And fight premature greying है, जो हमारे वाइट हेयर हो जाते हैं उनको धीरे धीरे ब्लैक करने में मदद करता है। एंड सबसे ज़्यादा बेस्ट है ये हमारे हेयर लॉस को रिड्यूस करने में एंड डैंड्रफ की प्रॉब्लम को धीरे धीरे ख़त्म करने में। देख सकते हो हमारा जूस बन के तैयार हो गया है एंड इसको हम डायरेक्ट अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। तो गाइज, सबसे पहले मैं क्या करूँगी, अपनी हेयर को अच्छे से कॉम कर लूँगी एंड then अब क्या करूँगी, एक स्प्रे बॉटल लूँगी खाली और उसमें फ़िल्टर वाटर ऐड कर दूँगी। सो फ़िल्टर वाटर ऐड कर देने के बाद में जो हमने Onion juice निकाला है उसको मैं इसमें ऐड कर दूंगी। हम इसे डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ये हमारे स्कैल्प के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तो हम इसे थोड़ा सा वाटर में ऐड करके भी लगा सकते हैं। एंड जैसे मैं आपको बता रही हूँ, आप कोई भी स्प्रे बॉटल में इसको ऐड कर सकते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इजी टू यूज़ हो जाता है। बजाय जैसे हम फिंगर टिप से लगाएंगे तो नहीं लग पाएगा, अगर हम स्प्रे बॉटल की हेल्प से लगाएंगे तो आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा इजीली लग पा रहा है। एंड आपको एक एक मांग करके लगाना है, इसको एक मांग करनी है और स्प्रे कर देना है। सो मसाज करते हुए लगाना आपको पूरे स्कैल्प पे। ये तरीका बहुत ज़्यादा सरल और बेस्ट है, आपको कुछ नहीं करना है, बस अनियन रस निकाल के और इसको अच्छे से स्कैल्प में लगाना है। Onion juice को मैं कई तरीके से लगाती हूँ, जैसे कि कभी मैं हेयर मास्क लगा रही हूँ तो जैसे कि हनी लिया मैंने, Onion juice लिया, एग लिया, उसमें ऐड करके लगा लिया, और कभी कोकोनट ऑयल में Onion juice ऐड करके मैं लगा लेती हूँ। सो मैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके से Onion juice को अप्लाई करती हूँ अपने स्कैल्प पे।
सो, आपके बालों में कोई भी प्रॉब्लम हो, जैसे कि बालों का झड़ना, टूटना, ब्रेकेज होना, बालों का बहुत ज़्यादा पतला होना, तो आप Onion juice का कंटिन्यू इस्तेमाल करें, आपकी सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जानी है। एंड Onion juice को हम डायरेक्ट अपने स्कैल्प पे अप्लाई करते हैं तो ये हमारे ब्लड सर्कुलेशन को स्टार्ट कर देता है और अच्छे से रूट्स में जाके हमारे हेयर को स्ट्रॉन्ग बनाता है। आपने देखा होगा कभी-कभी स्कैल्प इतने ज़्यादा बाल टूटने लग जाते हैं कि हमारा स्कैल्प इतना वाइट दिखने लग जाता है, बिल्कुल दिखने लग जाता है। अगर हम उस जगह पे इस Onion juice को अप्लाई करते हैं तो आप देखेंगे सेवन डेज़ के अंदर ही डिफरेंस। ये मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है। सो आप प्लीज़ इसको ट्राई करना स्टार्ट कर दें। मसाज करते हुए मैंने अच्छे से पूरे स्कैल्प में Onion juice को अप्लाई कर लिया है। एंड then अब मैं क्या करूँगी, हेयर वॉश। तो गाइज़ अब हम इसके प्रिकॉशन के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट, अगर आपके स्कैल्प में किसी भी तरीके की इचीनेस है या फिर चोट लगी हुई है तो आपको Onion juice बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। सेकंड, आपको इसे वीक में दो से तीन बार ही अप्लाई करना है। थर्ड इज़, आपको कभी भी Onion juice को गंदे बालों में, गंदे स्कैल्प पे नहीं अप्लाई करना है, क्योंकि ये हमारे पोर्स में जाके गंदगी को फिल कर देगा और हेयर फॉल की प्रॉब्लम और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आपको हमेशा क्लीन स्कैल्प पे इसको अप्लाई करना है। सो गाइज़ ये थे कुछ इसके प्रिकॉशन। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।